अपनी स्टेजिस से ही हम उसको डिफाइन करते हैं कि इस इत क्योरिबल और नॉट क्योरिबल यह भी हमारे ही शरीर का एक autoimmune process है जिससे वो हमारे joints में ही बुरे cells बनाना शुरू करते हैं inflammation swelling होनी शुरू होती है जो हमारे joints की covering है वो degenerate होना शुरू हो जाती है जिससे की यह problem patient की बढ़ती जाती है हमारी medicine से उनका degeneration का process जो है वो slow हो जाता है and in early stages completely stop हो जाता है उसके बाद healing शुरू होती है the new cells get formed joint को हम with the help of supplements, exercises, physiotherapy दुबारा से strong बनाते हैं supporting muscles को strength दिया जाता है so that the patient can come out of the stage of arthritis प्रिमों जाते है बादिन का था क्या है the new cell की आपिया बहाभा लो जाता है the new cell की जाता है the new cell की जाता है झाल झाल